ऐसे हम अपने बेनों के धियाने नहीं नवादा जा दू पिपले असलाम अलेकुम विवर्ज आज हम बनाने जा रहे हैं बहुत ही मज़ेदार और बहुत ही मुनफरिद सा मिक्स वेज पराथा तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं मिक्स वेज पराथा बनाने के लिए पतीली में हमने 2-3 टेबिल स्पून ओयल डाल लिया है अब इसमें हम डालेंगे 1 टेबिल स्पून लहसन पेस्ट और चंद सेकेंड इसे भून लेंगे अब इसमें शामिल करेंगे तकरीबन 2-3 टेबिल स्पून पानी ताके हमारा मसाला जलेना और अब इसमें मसाले शामिल करेंगे नमाग 1 टी स्पून लाल मिर्च पाउडर 1 टी स्पून हल्दी पाउडर आधा टी स्पून काले मिर्च पाउडर 1 टी स्पून कुटी हुई लाल मिर्च एक टी स्पॉन, गरम मसाला पाउडर आधा टी स्पॉन, चन्द सेकंड इस मसाले को हम भोनेंगे देखिए एक मिनिट हो चुका है और हमारा मसाला भुन चुका है अब इसमें हम कुछ सबजियां शामिल करेंगे जिसमें एक बन गोवी, पेडियम साइस की एक बन गोवी हमने ली ये इसमें शामिल करेंगे साथ ही एक गाजर, दो आल की प्याज यानी हरी प्याज, एक बड़ी साइस की शिमला मिर्च हमने ली और बारीक बारीक तमाम सब्जियों को काट लिया और साथ ही इसमें शामिल करेंगे दो से तीन बारी करी हुई हरी मिर्चें दो से तीन टेबले स्पून सोया सास अच्छी तरह से चला लेंगे और अब इसे कवर कर देंगे और सबजियों की गल जाने तक हम इसे पका लेंगे यहां हमने लिए हैं आलू आधा किलो इन्हें हमने अबाल लिया था बगएर कोई भी चीज शामिल किये इन्हें हम निकाल लेंगे एक बड़े से बरतन में और अब इसमें शामिल करेंगे एक टेबल स्पून चाट मसाला तीन से चार टेबल स्पून हरा धनिया आलू को और इन दोनों चीज़ों को अच्छी तरह से हम मिक्स कर लेंगे ये देखिए तकरीबन 10 मिनट हो चुके हैं हमारी सबजियों को पकते हुए सबजियों का पानी बिल्कुल खुश्क हो चुका है ये देखिए फ्लेम आफ कर देते हैं और अब इसे हम ठंडा होने के लिए रख देते हैं ये देखिए सबजियों हमारी ठंडी हो चुकी है अब इन सबजियों को हम आलूँ में शामिल कर देंगे और अच्छी तरह से इन तमाम चीज़ों को हम मिक्स कर लेंगे ये देखिए हमारा आलू का मेज़ा बिलकुल तयार हो गया है अब आजाते हैं रेसिपी के सेकेंड डिस्ट आप के जानेब तो यहां हमने लिया है तीन कप मैदा अब इसमें शामिल करेंगे आधा टी स्पॉन नमक, आधा टी स्पॉन अजवाइन और साधे पानी के साथ इसे हम गुन लेंगे नॉर्मल सी डो बनाएंगे जैसे के अमोमन हम रोटी या पराठा बनाने के लिए बनाते हैं और अब इसे 10 मिनट के लिए हम रख देंगे यह देखिए 10 मिनट हो चुके हैं डो हमारी सैट हो चुकी है अब इस पर हम डालेंगे दो टेबिल स्पून घी या ओयल और अच्छी तरह से इसे नेट कर लेंगे ये देखिए हमारी डो बिलकुल तैयार हो चुकी है चलिए अपने मज़ेदार से वेज पराठे बनाना शुरू करते हैं करते हैं स्सक्राइब झाल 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 यह देखिए हमारे बहुत ही मज़ेदार और बहुत ही लाजवाब मिक्स वेच पराठे बिलकुल तैयार हैं बिस्मिल्लाइक्पर रुखीम असलाम अलेखिए बेगम ने आज बेज बिक्स पराठा बनाया है जिसका मैं रिव्यू देने जा रहा हूं देख सकते हैं माशाला जो है जवर्दस लग देखने में अब मैं से रिव्यू देता हूं बहुत ही आ रहा है यार बहुत ही जवर्दस माइं बुरूइंट ऐसे हम अपने बेगम के दिवाने देख सकते हैं अधिका अल्हाफिज